हेलो फ्रेंड, आज मैं जो रेसिपी बनाने जा रही हूँ वो है तिल और मूंगफली के लड्डू। तो चलिए शुरू करते हैं लड्डू बनाना। गैस का फ्लेम ऑन कर रही हूँ। गैस का फ्लेम मैं मीडियम टू लो रखूँगी। मैं 1 कप तिल ले रही हूँ। तिल जो है धो के सुखाया हुआ है। तिल से खुशबू आने लगा है और ये पहले के मुकाबले ये देखिए ये फूल चुका है। तो अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। मैं इसमें अभी तक घी का इस्तेमाल नहीं की हूँ। गैस का फ्लेम अभी भी ऑन है और पैन गरम है। तो अब मैं इसमें 1 कटोरी मूंगफली में फ्राई कर लेती हूँ। इसे भी मैं रोस्ट करूंगी। मूंगफली रोस्ट हो चुका है तो अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ। ठंडा होने के बाद मैं इसका छिलका हटा दूंगी। मैं इसे इस प्लेट में निकाल ले रही हूँ। मैं वापस गैस का फ्लेम ऑन कर रही हूँ। गैस का फ्लेम लो कर दे रही हूँ मैं। ये 1 कटोरी कोकोनट पाउडर है। इसके जगह पे आप ड्राई कोकोनट लेकर के कद्दूकस भी कर सकते हैं। इसे हम लोग को ज्यादा नहीं रोस्ट करना है, बस 1 से 2 मिनट रोस्ट करके, जिससे इसका कलर जो है ज्यादा डार्क ना हो और ये क्रिस्पी हो जाए। बस इतना ही रोस्ट करके हम लोग को गैस का फ्लेम बंद कर देना है। तिल भी ठंडा हो चुका है और मूंगफली भी ठंडा हो चुका है और इसका मैं छिलका भी उतार चुकी हूँ। तो इन दोनों चीजों को अब मैं दरदरा पीस लेती हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके का दरदरा पीसना है, ना ही एकदम से ज्यादा बारीक और ना ही एकदम से ज्यादा मोटा करना है। इसी तरह मैं सारे तिल को दरदरा पीस के तैयार कर लेती हूँ।
तिल दरदरा पीसा जा चुका है, तो अब मैं मूंगफली को भी दरदरा पीस लेती हूँ। ये देखिए, मूंगफली भी मैं दरदरा पीस चुकी हूँ, तो इसे भी मैं इस बाउल के अंदर डाल दे रही हूँ। कोकोनट पाउडर भी मैं इसके अंदर डाल दे रही हूँ। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैं गैस का फ्लेम ऑन कर रही हूँ और गैस का फ्लेम मैं लो कर दे रही हूँ। ये लगभग 300 ग्राम गुड़ का पाउडर है, वो मैं इसके अंदर डाल दे रही हूँ। इसमें मैं 1 से 2 चम्मच पानी डाल रही हूँ, इससे ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। गैस का फ्लेम लो है। अब मैं इसमें 1 चम्मच घी डाल रही हूँ। इस तरह का झाग आने लगे तो गुड़ का घोल तैयार हो चुका है। और अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर दे रही हूँ। मैं इसके अंदर इलायची का पाउडर डाल रही हूँ जो कि छिलका के साथ है। अब मैं गुड़ का घोल इसके अंदर डाल दे रही हूँ और इसे मैं मिक्स कर ले रही हूँ अच्छे से।
गुड़ अभी हल्का गर्म है तो इसी समय मैं सारे लड्डू बना के तैयार कर लूँगी।
कुछ इस तरीके से सारे लड्डू बना लेंगे।
तिल और मूंगफली का लड्डू बनके तैयार हो चुका है और ये बहुत ही Healthy Laddu होता है। सर्दियों में तो मूंगफली और तिल खाना चाहिए। तो आप भी बनाइए और कमेंट में मुझे बताइए कि कैसा बना है। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you.